हाय फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त Rajendra sanodiya। दोस्तों, MPPSC forest main के सिलेबस में UNIT 9 का एक टॉपिक है पर्यावरण या एनवायरनमेंट। तो दोस्तों, आज हम इस UNIT 9 के टॉप 10 एमसीक्यू को सॉल्व करने वाले हैं और इसी प्रकार से हम इस सीरीज को आगे चलाएंगे और लगभग 200 से 300 क्वेश्चन या एमसीक्यू हम इस टॉपिक के सॉल्व करेंगे और इस प्रकार से हम इस UNIT 9 को पूरा कवर कर लेंगे। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का क्वेश्चन नंबर 1 से। क्वेश्चन नंबर 1 है, इकोलॉजी पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? या इकोलॉजी पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो ऑप्शन दिए हुए हैं टेंसले, अर्नेस्ट हेकल, लिंडेमान और लुवेनहाक। तो दोस्तों, सबसे पहले हमें जान लें कि पारिस्थितिकी या इकोलॉजी होता क्या है। ठीक है, तो देखिए, पारिस्थितिकी जो है दोस्तों, ये जीव विज्ञान या भूगोल की एक शाखा है। किसकी शाखा है? जीव विज्ञान व भूगोल की एक शाखा है, जिसमें जीव समुदायों का उसके वातावरण के साथ पारस्परिक संबंधों का अध्ययन किया जाता है। किस बात का अध्ययन किया जाता है? जीव समुदायों का उसके वातावरण के साथ जो पारस्परिक संबंध होता है उसका अध्ययन पारिस्थितिकी में किया जाता है, जिसे अंग्रेजी में इकोलॉजी कहा जाता है। इकोलॉजी अर्थात पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम जर्मन वैज्ञानिक थे दोस्तों एक अर्नेस्ट हेकल। कौन थे? अर्नेस्ट हेकल एक जर्मन वैज्ञानिक थे। उन्होंने अपनी पुस्तक जनरल मॉर्फोलॉजी there organism में किया था। ठीक है, जनरल मॉर्फोलॉजी there organism में अर्नेस्ट हेकल ने सर्वप्रथम इकोलॉजी अर्थात पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग किया था। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर 1 का अर्नेस्ट हेकल, मतलब ऑप्शन नंबर बी सही है। क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 दिया हुआ है, इकोसिस्टम पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? ठीक है, तो ऑप्शन दिए हुए हैं टेंसले, अर्नेस्ट हेकल, लिंडेमान और लुवेनहाक। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं दोस्तों कि ये इकोसिस्टम या पारिस्थितिकी तंत्र क्या होता है। ठीक है, देखिए पारिस्थितिकी तंत्र को दोस्तों इकोसिस्टम कहते हैं या पारितंत्र भी कहते हैं। ठीक है, पारितंत्र या पारिस्थितिकी तंत्र कहते हैं इकोसिस्टम को। ठीक है दोस्तों, ये जो इकोसिस्टम होता है ये एक प्राकृतिक इकाई होती है। ठीक है, जिसमें एक क्षेत्र विशेष के सभी जीवधारी, ठीक है, अर्थात पौधे, जानवर और अणुजीव शामिल होते हैं। कौन कौन शामिल होते हैं? पौधे भी शामिल होते हैं, जानवर भी और अणुजीव भी शामिल होते हैं, जो कि अपने अजैव पर्यावरण के साथ अंतरक्रिया करके एक संपूर्ण जैविक इकाई बनाते हैं। अजैव पर्यावरण मतलब जैसे भूमि हो गया, जल हो गया, प्रकाश हो गया, ये अजैव पर्यावरण के अजैव पर्यावरण है। और जैविक में कौन होते हैं? हरे हरे पौधे, हरे पेड़ पौधे होते हैं, ठीक है, और जीव जंतु जो होते हैं ये जैविक होते हैं। ठीक है, और अजैव में भूमि, ताप, प्रकाश, जल, ठीक है, उनके साथ क्या करते हैं? परस्पर अंतरक्रिया करके एक संपूर्ण जैविक इकाई बनाते हैं। ठीक है, तो उसे हम क्या कहते हैं? इकोसिस्टम या पारितंत्र या पारिस्थितिक तंत्र कहते हैं, इकोलॉजिकल सिस्टम। और जो पारिस्थितिक पारिस्थितिकी तंत्र है दोस्तों, इस शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम टेंसले ने किया था। किसने किया था? टेंसले ने किया था। तो क्वेश्चन नंबर 2 का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए टेंसले। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ऊर्जा का 10% प्रवाह का नियम किसने दिया? ठीक है, ऑप्शन दिया हुआ है टेंसले, अर्नेस्ट हिकल, लिंडेमान और लुवेनहाक। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों लिंडेमान। ठीक है, लिंडेमान ने ऊर्जा का 10% प्रवाह का नियम दिया था। अब दोस्तों ये 10% प्रवाह का नियम क्या होता है इसके बारे में थोड़ा देख लेते हैं। देखिए, पारिस्थितिक तंत्र में जो ऊर्जा का प्रवाह होता है दोस्तों, या किसी भी खाद्य श्रृंखला में ऊर्जा का जो प्रवाह होता है वो 10% नियम का पालन करता है। कितने प्रतिशत? 10% नियम का पालन करता है। 10% नियम मतलब दोस्तों केवल 10% ऊर्जा एक पोषी स्तर से दूसरी पोषी स्तर में स्थानांतरित होती है, बाकी वातावरण में लुप्त हो जाती है। सपोज that दोस्तों जो उत्पादक होता है उसके पास यदि मान के चलिए 100% एनर्जी है, तो जो प्राथमिक उपभोक्ता होगा, ठीक है, प्राथमिक उपभोक्ता होगा तो 100 का 10% कितना होगा? 10। तो 10% ही इस प्राथमिक उपभोक्ता को ट्रांसफर होगी, बाकी 90% का होती है वातावरण में मुक्त हो जाती है। उसी प्रकार से जब प्राथमिक उपभोक्ता से द्वितीय उपभोक्ता के पास जाएगी तो 10% का दस, दस परसेंट का, दस का दस परसेंट कितना हो जाएगा? 1। तो मतलब 1 जाएगी, बाकी 9 जो है दोस्तों वो कहाँ हो जाएगी? वातावरण में मुक्त हो जाएगी। तो इस प्रकार से इसे 10% नियम का पालन करना कहते हैं ऊर्जा प्रवाह का पारिस्थितिक तंत्र में। और दोस्तों जो लिंडेमान थे, रेमंड लिंडेमान, उनके द्वारा पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा के प्रवाह का 10% कानून बनाया गया था या प्रस्तावित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा इकोसिस्टम मानव निर्मित है? ऑप्शन है समुद्र, वन, बगीचा, नदी। यदि आप ऑप्शन को अच्छे से देखोगे दोस्तों तो आप इसका आंसर वैसे ही लगा सकते हो। बगीचा जो है दोस्तों ये मानव निर्मित इकोसिस्टम है, बाकी समुद्र, वन और नदी जो है प्राकृतिक सिस्टम है। ठीक है, देखिए समुद्र जो है, वन और जो नदी है ये प्राकृतिक इकोसिस्टम है, मतलब प्रकृति ने इनको बनाए हैं। और बगीचा और एक्वेरियम दोस्तों जो मछली घर होता है ये मानव निर्मित या कृत्रिम इकोसिस्टम होते हैं। यदि अभी आपसे यदि कभी कोई क्वेश्चन पूछ ले दोस्तों कि सबसे स्थायी इकोसिस्टम कौन सा होता है, तो याद रखना समुद्र या महासागर का जो इकोसिस्टम होता है सबसे ज़्यादा स्थायी इकोसिस्टम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, असत्य कथन को पहचानिए। हरे पेड़ पौधे उत्पादक होते हैं, बिल्कुल सही बात है दोस्तों। यह परपोषी होते हैं, नहीं ये बात गलत है। ठीक है, परपोषी नहीं होते बल्कि स्वयंपोषी होते हैं। स्वयंपोषी का मतलब दोस्तों वो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। ठीक है, अब कैसे बनाते हैं वो हम अभी आगे देखने वाले हैं, लेकिन ये बात है कि हरे पेड़ पौधे क्या होते हैं, स्वयंपोषी होते हैं, ना कि परपोषी होते हैं। यह वातावरण से CO2 लेकर ऑक्सीजन प्रदान करते हैं, ये बात तो हम बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं। शैवाल और कवक का सहजीवन लाइकेन है, ये ये बात भी सही है। इसलिए क्वेश्चन नंबर पाँच का सही आंसर हो जाएगा बी, यह परपोषी होते हैं, यह कथन असत्य है।
अब देखिए दोस्तों, आपको पता है कि इस पूरी पृथ्वी पे जो प्रमुख ऊर्जा का स्रोत है वो कौन है? सूर्य है, सन है, ठीक है। तो सन से जो ऊर्जा आती है दोस्तों वो किसके पास आती है? हरे पेड़ पौधे या वनस्पति के पास आती है, ठीक है। ये क्या करता है पेड़ पौधे? पानी, कार्बन डाइऑक्साइड की उपस्थिति और सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में क्या करते हैं, और जल की उपस्थिति में क्या करते हैं? ऑक्सीजन का निर्माण करते हैं, मतलब प्रकाश संश्लेषण करते हैं, ठीक है, प्रकाश संश्लेषण क्रिया करते हैं और ऑक्सीजन को मुक्त करते हैं, ठीक है। तो यही कहना चाह रहा हूँ दोस्तों कि हरे पेड़ पौधे जो होते हैं उत्पादक होते हैं, ठीक है, और परपोषी मतलब अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, ठीक है, और वातावरण से सीओ लेकर ऑक्सीजन प्रदान करते हैं। शैवाल और कवक सहजीवन लाइकेन है, मतलब परपोषी नहीं होते दोस्तों, ये क्या होते हैं? हरे पेड़ पौधे स्वयं पोषी होते हैं, इसलिए ये क्वेश्चन, ये जो कथन है वो कैसा है? असत्य है। अब देखिए दोस्तों, जो लाइकेन का प्रयोग है दोस्तों, याद रखना लाइकेन का प्रयोग जो है दोस्तों वायु प्रदूषण की जांच के लिए किया जाता है। क्वेश्चन आएगा कि वायु प्रदूषण की जांच के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, तो लाइकेन का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छः, निम्न में से कौन मृतोपजीवी है? तो उत्पादक, उपभोक्ता, अपघटक, ठीक है। तो याद रखना दोस्तों, अपघटक जो होते हैं वो मृतोपजीवी होते हैं, मतलब मिट्टी में मिलाने वाले कौन है? अपघटक है। अब देखिए दोस्तों, सूर्य जो है उत्पादक मतलब हरे पौधे, ठीक है, इससे कहाँ जा, उत्पादक से क्या होता है? प्राथमिक उपभोक्ता में ऊर्जा ट्रांसफर होती है, ठीक है, फिर द्वितीय उपभोक्ता में, फिर तृतीय उपभोक्ता में। जब दोस्तों तृतीय उपभोक्ता को कौन अपघटित करता है? कवक और जीवाणु जैसे अपघटक के क्या करते हैं, उनको अपघटित कर देते हैं, और ये कहाँ चले जाते हैं? मिट्टी में चले जाते हैं, ठीक है। और मिट्टी से फिर क्या हो जाता है दोस्तों, पेड़ पौधों के द्वारा उनको एब्जॉर्ब कर लिया जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार कह सकते हैं हम मृतोपजीवी कौन होते हैं? अपघटक होते हैं। और पृथ्वी का सफाई कर्मी कभी पूछ ले तो गिद्ध को पृथ्वी का सफाई कर्मी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सात है, ऊर्जा का पिरामिड सदैव कैसा होता है? सीधा, उल्टा, दोनों, कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, ऊर्जा का पिरामिड हमेशा सीधा होता है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, ये हंड्रेड परसेंट ऊर्जा है, ठीक, उत्पादक के पास, ठीक है, तो मतलब सबसे ज़्यादा ऊर्जा है। इसके बाद प्राथमिक उपभोक्ता के पास थोड़ा कम हो जाती है क्योंकि दस परसेंट ही पहुंचती है, बाकी कहाँ हो जाती है? वातावरण मुक्त हो जाती है, इसलिए प्राथमिक उपभोक्ता के पास थोड़ा कम है, ठीक है। द्वितीय उपभोक्ता के पास उससे कम है, तृतीय उपभोक्ता के पास उससे कम है, और सर्वाहारी के पास सबसे ऊपर जो टॉप में है उसके पास सबसे कम है। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि नीचे से ऊपर जाने पर क्या होता है, कम होते जा रही है ऊर्जा। इस प्रकार ऊर्जा का पिरामिड हमेशा कैसे बनता है, सीधा बनता है, क्योंकि ऊर्जा का जो है दोस्तों यहाँ पर एक दिशीय संचरण होता है, इसलिए ऊर्जा का पिरामिड हमेशा सीधा होता है। अब कभी आपसे पूछ ले दोस्तों कि तालाब जो है, उसका जैव भार पिरामिड कितना, जैव भार पिरामिड जो होता है वो कैसा होता है? तो याद रखना तालाब का जैव भार पिरामिड हमेशा उल्टा होता है, ठीक है। अब इसको हम ऐसा समझेंगे दोस्तों, मान के चलिए कोई तालाब है, ठीक है, हम भार ले रहे हैं इसलिए हम संख्या मान चलते हैं एक, ठीक है। मान के चलिए कि एक बड़ी मछली है तो उसका भार सबसे ज़्यादा होगा, उसके बाद छोटी, एक छोटी मछली का भार बड़ी मछली से कम होगा और सेवा, एक शैवाल का भार बहुत कम होगा, इसलिए ऊपर से नीचे की तरफ इसमें क्या हो रहा है, कम हो रहा है, ठीक है। इसलिए इसका पिरामिड हमेशा कैसा बनता है, उल्टा बनता है। अगर आप कभी पूछ ले कि तालाब का जीव संख्या पिरामिड कैसा होता है, तो ये होता है हमेशा सीधा। जीव संख्या पिरामिड हमेशा कैसा होता है, सीधा होता है, और जैव भार पिरामिड कैसा होता है, उल्टा होता है। अब इसको कैसे समझते हैं, मान के चलिए कि एक केजी को हम आधार बनाते हैं, तो देखिए दोस्तों बड़ी मछली हम एक केजी की लेंगे तो उनकी संख्या कैसी होगी, कम होगी। अब एक केजी में हम छोटी मछली लेंगे तो थोड़ा ज़्यादा आएंगी, ठीक है, और एक केजी में हम शैवाल लेंगे तो उससे ज़्यादा आएंगे। इसलिए ऊर्जा का पिरामिड क्या होता है, वो तालाब का जीव, जीव संख्या पिरामिड हमेशा कैसा बनता है, सीधा बनता है। क्वेश्चन नंबर आठ है, जैव विविधता का जनक किसे कहा जाता है? ठीक है, तो विल्सन को दोस्तों जैव विविधता का जनक कहा जाता है। किसको कहा जाता है? विल्सन को जैव विविधता का जनक कहा जाता है। अब जैव विविधता क्या होती है, देखिए धरातलीय, महासागरीय एवं अन्य जलीय पारिस्थितिकी तंत्रों में उपस्थित अथवा उससे संबंधित तंत्रों में पाए जाने वाले जीवों के बीच विभिन्नता जैव विविधता है। ठीक है, और विश्व जैव विविधता, विश्व जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? तो 22 मई को मनाया जाता है विश्व जैव विविधता दिवस। ठीक है, और प्रारंभ किसने किया था? संयुक्त राष्ट्र संघ ने किया था। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों विश्व के समृद्ध जैव विविधता वाले सत्रह देशों में भारत भी सम्मिलित है, जिसमें विश्व की लगभग सत्तर प्रतिशत जैव विविधता विद्यमान है। विश्व के कुल पच्चीस जैव विविधता के सक्रिय केंद्रों में से दो पूर्वी हिमालय और पश्चिमी घाट भारत में हैं। और जैव विविधता अधिनियम कब पारित हुआ? तो याद रखना दो हज़ार दो, दो हज़ार दो में जैव विविधता अधिनियम पारित हुआ था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन है, निम्न में से कौन सा जैव विविधता संरक्षण का इन सिटू स्वस्थानिक तरीका नहीं है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों राष्ट्रीय उद्यान, चिड़ियाघर, जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र और वन्यजीव अभयारण्य। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चिड़ियाघर। जो इन स्वस्थानिक कौन होते हैं? स्वस्थानिक में वो आते हैं दोस्तों जिसको प्रकृति ने बनाई है। तो राष्ट्रीय उद्यान, जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र और वन्यजीव अभयारण्य ये प्राकृतिक हैं, लेकिन चिड़ियाघर कैसा है? ये मैन मेड है, मतलब मनुष्य ने इनको बनाया है, कृत्रिम है, इसलिए ये स्वस्थानिक तरीका नहीं है। कौन? चिड़ियाघर। अब देखते हैं जैव विविधता संरक्षण कितने प्रकार के होते हैं। देखिए स्वस्थानीय होते हैं इन सिटू और उत्स्थानीय होते हैं मतलब एक्स सिटू। अब स्वस्थानीय में कौन कौन आते हैं? संरक्षित क्षेत्र जैसे संरक्षित झील, जैवमंडल रिजर्व, राष्ट्रीय उद्यान व जंतु विहार, स्थलीय और समुद्री दोनों। और, और उत्स्थानीय में कौन कौन होते हैं? एक्स सिटू में गृह उद्यान जिनको इंसान बनाता है, बीज बैंक, ठीक है, क्रायो प्रिजर्वेशन, वानस्पतिक उद्यान, जंतु जंतु विहार व एक्वेरिया या एक्वेरियम जिसे मछली घर कहते हैं। तो ये क्या होते हैं? उत्स्थानीय होते हैं, मतलब एक्स सिटू होते हैं।
और आज का दोस्तों अंतिम सवाल है, पृथ्वी के फेफड़ों के नाम से किसे जाना जाता है? तो याद रखना अमेजान वर्षावन को पृथ्वी के फेफड़ों के नाम से जाना जाता है। ठीक है, अब अमेजान के वर्षावन के बारे में थोड़ी सी जानकारी हम देख लेते हैं दोस्तों। देखिए, पृथ्वी के फेफड़े अमेजान के वर्षावनों को कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, पहली बात तो आपको पता होना चाहिए जो अमेजान के वर्षावन है ये अमेजान नदी के किनारे हैं और इसका जो साठ प्रतिशत भाग है कहाँ पर है? ब्राज़ील में है। ठीक है, कहाँ पर है? ब्राज़ील में है और दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में है। कैसे? दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में चालीस प्रतिशत भूभाग पर विस्तृत है। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों विश्व की बीस प्रतिशत ऑक्सीजन का उत्पादन करता है। ठीक है, दस प्रतिशत ज्ञात प्रजातियों का निवास है सिर्फ अमेजान के वर्षावन। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों पृथ्वी की चार प्रतिशत सतह पर विस्तृत है। ठीक है, और इसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ यदि हो तो इसके विस्तार नौ देशों में है, Brazil, Bolivia, Peru, Ecuador, Colombia, Venezuela, Guyana, Suriname और फ्रेंच गुयाना। तो याद रखना पृथ्वी के फेफड़े किसे कहा जाता है? अमेजान के वर्षावन को कहा जाता है। ठीक है, उष्णकटिबंधीय वर्षावन के क्षेत्रों में पाए जाते हैं दोस्तों। ठीक है, उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में पाए जाते हैं अमेजान के वर्षावन। पृथ्वी का सबसे बड़ा उष्णकटिबंधीय वर्षावन है। ठीक है, ये बात भी आपको याद रखना है। तो दोस्तों ये थे आज के दस क्वेश्चन। ठीक है, यदि आपको वीडियो पसंद आया होगा और थोड़ा सा भी हेल्पफुल है तो वीडियो को लाइक कर दें और सब्सक्राइब कर लें चैनल को, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूँ तो आपको उसका नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। Thank you.